हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त सुमित राव। दोस्तों आज हम बनाएंगे extension board. जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको दोस्तों कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे कि आपको सीट चाहिए, ओके, और सीट आपको काटना है जिसमें तीन जो है सॉकेट आ जाए, ओके, इतना, और यहाँ पे चार बटन आ जाए, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना सीट को काट सकते हैं। इसको कैसे काटते हैं इस पर एक डिटेल वीडियो अलग से हम डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो एक आपको कटा कटा सीट, एक नीचे का जो है इसमें डब्बा, ठीक है। ये मार्केट से आप बना बनाया भी आप ले सकते हैं और घर पे भी इसको बना सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब देखिए इसका सारा कनेक्शन वगैरह और क्या क्या चाहिए आपको। इसमें हम दो सॉकेट लगाने वाले हैं, ओके, दो सॉकेट लगाएंगे इसमें, और इसके अंदर जो है दो सॉकेट एंड एक इंडिकेटर जो कि बताएगा कि वोल्टेज आ रहे हैं, एंड थ्री बटन, ठीक है, ये स्विच होंगे, एंड एक इसमें होल्डर होगा, ओके दोस्तों। तो ये चीज़ें इसमें होंगी। अब देखिए इसके सारे इसको फिट कैसे करना है, कैसे कनेक्शन करना है, वो सारी चीज़ें जो हैं हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो आ, सबसे पहले आपको एक बटन लेना है और एक बटन हम ऊपर लगाएंगे, एक बटन नीचे और एक बटन इसके साइड में, ठीक है। दो बटन हम नीचे ले रहे हैं क्योंकि दो सॉकेट हम नीचे लेंगे, तो आ, एक लेफ्ट सॉकेट के लिए, एक राइट सॉकेट के लिए, एक बटन ऊपर के लिए, ऊपर हम होल्डर लगाएंगे उसके लिए, और साइड में बची हुई जगह इंडिकेटर लेगा, ओके। तो इसके सभी के इसको पहले हम कस लेते हैं, इसमें पेच कस लेते हैं सभी में, और फिर इसका कंप्लीट कनेक्शन हम आपको बताएंगे। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करने के पश्चात बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर करिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपडेट करें, जो भी है अपलोड करें वीडियो, जो भी अपडेट दे आपको, वो आपको आराम से मिल जाए नोटिफिकेशन द्वारा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अब हम इसको जो है पीछे से कस लेंगे, फिर इसको हम टाइट करेंगे। देखिए इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसमें मेन झंझट होता है कनेक्शंस का, तो कनेक्शंस मैं आपको बिल्कुल क्लियर बताऊंगा, एक बार में ही आप सारे कनेक्शन जो है इसके समझ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और हमारे चैनल पे और भी कई तरह की वीडियो हम डालेंगे बोर्ड से रिलेटेड, जो आप अपने घर में लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो सॉकेट्स लिए हैं, तो दो सॉकेट हम यहाँ पे लेंगे, ओके, और यहाँ पे लगा देंगे। तो यहाँ पे दो सॉकेट हम ले सकते हैं, जिसमें आ, कोई भी जो है दो उपकरण यहाँ पे लगा के चला सकते हैं दोनों सॉकेट से, और अलग-अलग स्विच से उसको कंट्रोल हम कर सकते हैं, बंद चालू कर सकते हैं। इस बोर्ड को आप कहीं पे भी रख सकते हैं एंड लगा सकते हैं, टांग सकते हैं, इसका ये फ़ायदा है। जी हाँ दोस्तों, एंड पावर बोर्ड कैसे बनाते हैं उस पर वीडियो लेके आएँगे। अगर आप इस वीडियो में अच्छा इसको रिस्पॉन्स मिलता है इस वीडियो को अच्छे इस पर व्यू आते हैं तो हम आगे भी आपके लिए बोर्ड के लिए वीडियो लेके आएँगे। जी हाँ दोस्तों तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, कम से कम इस पर इस वीडियो पे जो है दस हज़ार व्यू आने चाहिए। अगर दस हज़ार व्यू आते हैं तो मैं आपके लिए और भी वीडियो लेके आऊँगा जो कि बोर्ड से रिलेटेड होगी अलग अलग तरह के बोर्ड्स के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप को बोर्ड का वीडियो देखना पसंद करते हैं, कैसे बनाते हैं तो उस पर वीडियो लेके आना है या नहीं लेके आना, वो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएँ। जी हाँ दोस्तों तो ऊपर हम होल्डर लगा देते हैं, ठीक है, और इसको हम कस देंगे इसके पेज को। अब प्राइस की बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये जो बटन है ये दस दस रुपये के बटन है। स्विच की बात करें दस दस रुपये के स्विच है, पंद्रह पंद्रह रुपये के सॉकेट हैं, और जो होल्डर है इसका प्राइस लगभग पंद्रह रुपये है और इंडिकेटर का प्राइस लगभग दस रुपये है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी ब्रांडेड कंपनी का लेंगे जैसे ग्रिस वगैरह है या और भी कंपनीज के आते हैं तो वो थोड़ा सा आपको महंगा पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, और जो जो जिसमें हमने लगाया है जो सीट है, ये सीट आपको लगभग बीस रुपये की मिलेगी, ओके। और जो नीचे का कवर है ये भी आपको बीस से पच्चीस रुपये का मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इससे तो आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं या घर में आप इसको बना सकते हैं। तो इसको सीट को काटते कैसे है ये मेन सवाल है, तो इसको हम अलग से डिटेल वीडियो इस पे बनाएंगे कि आप घर पे किसी भी जो है इसको सीट को जो है कैसे जो है काटना होता है, ओके। तो हमने दो सॉकेट, एक इंडिकेटर्स, ओके, और थ्री बटन्स, एक होल्डर हमने लगा लिया, इंस्टॉल कर लिया। अब मेन चीज़ है इसके कनेक्शन, मेन चीज़ कनेक्शन है। तो कनेक्शन जो है हम इंडिकेटर से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा इंडिकेटर है, इसकी दो पिनें हैं, तो इन दो पिनों से हम इसके जो कनेक्शन, कंप्लीट कनेक्शन है बोर्ड के, वहाँ से शुरू करेंगे। तो इंडिकेटर की दो पिनों से हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हम वायर लेंगे, रेड वायर लेंगे, और ये पॉजिटिव के लिए, फेस के लिए हम यूज़ करते हैं। तो हम जो है इसको फेस, फेस का तार हम सबसे पहले लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो हमने एक वायर लिया है और जो इंडिकेटर की कोई एक पिन में लगा लें, दोनों में से कोई एक पिन में लगा लें। तो मैं जो नीचे वाली पिन है उसके अंदर इसको लगा लेता हूँ, ओके। कई भाई कंफ्यूज हो जाते हैं कि नीचे की पिन में लगाएं, ऊपर की में लगाएं, तो आप उल्टा सीधा इसको कैसे भी लगा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब ये जो आप बटन देख रहे हैं, जो नीचे वाले दो बटन हैं, इनके ऊपर वाली पिन में भी आप लगा सकते हैं एक एक करके, और नीचे वाली में भी। तो दोनों बटन की एक एक पिन के अंदर हम इसको लगाएंगे, ओके। तो हम नीचे वाली में लगाया था तो नीचे वाली में ही लगा लेते हैं, नो प्रॉब्लम। तो इसको थोड़ा सा वायर को हम थोड़ा सा लंबा छील लेंगे। ये रेड वायर जो है इसलिए लिया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, कोई भी कलर की वायर ले सकते हैं, आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे हमने इंडिकेटर में, इंडिकेटर से हमने फेस लिया और नीचे लगे दो बटन की एक एक पिन में हमने फेस जो है वो दे दिया है। तो इस तरह से देना है फेस कि तारों जो है उसके पेच को, जो बटन के जो पेच है उसको ढीला करिए और उसकी एक एक पिन के अंदर, दोनों की पिन के अंदर, एक एक के अंदर डाल दीजिए, ठीक है। आप ऊपर भी लगा सकते थे, हमने नीचे लगा दिया, ठीक है। अब एक तार आपको और लेना है और जहाँ पे हमने बटन की जो दो बटन हैं उनकी एक एक पिनों में दिया है फेस, वहीं पर हम इसको जोड़ देंगे, ओके, क्योंकि हमें एक बटन के अंदर और भी लगाना है इस फेस को, ओके। तो इंडिकेटर में हमने पहले ही फेस दे दिया और नीचे के दो बटनों के अंदर हमने फेस दे दिया एक एक पिन में, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो ये तार जो है हम आगे लेके जाएंगे, ओके, इस बटन के अंदर, इस बटन की कोई एक पिन में, नीचे वाले में लगा सकते हैं, ऊपर के में लगा सकते हैं, हम नीचे वाली में लगा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इसको अच्छे से हम छीलेंगे पहले और छीलने के बाद इसको लगाएंगे। आप कॉपर वायर का यूज़ करिए, ज़्यादा बेस्ट रहता है। और जो बटन होल्डर्स वगैरह लगा रहे हैं अच्छी क्वालिटी के लगाएंगे तो वो जो है लंबे टाइम तक चलेंगे। तो हमने देखिए तीन बटन के अंदर फेस दिया है, एक एक पिन में, नीचे नीचे वाले पिन में और एक इंडिकेटर के अंदर, ओके। अब देते हैं दोस्तों हम अर्थ। अर्थ के लिए हम जो है दूसरा वायर यूज़ करेंगे, या तो ब्लैक वायर ले सकते हैं, पीला वायर ले सकते हैं, किसी भी तरह का और वायर ले सकते हैं। तो हम पीला वायर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो इंडिकेटर से स्टार्ट करते हैं। इंडिकेटर की जो सेकंड पिन है दोस्तों वो अर्थ के लिए बची है, तो उसमें हम अर्थ देते हैं, ओके, क्योंकि हम फेस तो पहले ही कर सके हैं, सभी कनेक्शन, फेस के सभी कनेक्शन ये हो चुके हैं। अब हम जो है अर्थ दे दिया हमने इंडिकेटर में पीला रंग का, ओके, पीला वायर। अब देखिए जो सॉकेट की एक पिन बची थी, ठीक है, उसमें लगाएंगे। सॉकेट की किसी एक पिन में लगा सकते हैं हम, दोनों पिन अभी खाली हैं, एक पिन जो है वो हमने छोड़ के रखनी है, किसके लिए, बटन्स के लिए, बटन के एक पिन और भी लगेगी। तो पीली वायर हमने कट कर लिया, उसमें एक वायर जोड़ लिया है और सॉकेट की किसी एक पिन में लगा दीजिए। हमने सॉकेट की जो है एक पिन में यहाँ पे लगा दिया है, दूसरी वाली में भी हम लगा सकते थे कोई एक पिन में, ओके, लेकिन दूसरी वाली पिन हमने जो है अब बटन से करंट आएगा इसके अंदर, फेस आएगा, उसके लिए हमने छोड़ दिए पॉजिटिव के लिए। तो हमने इंडिकेटर से अर्थ लिया, फिर एक सॉकेट की एक पिन में अर्थ दिया। अब ये जो तार है वो दूसरे सॉकेट की एक पिन में लगा देंगे, किसी एक पिन में, किसी में भी लगा सकते हैं, आपकी मर्जी। तो हम किसी एक पिन में लगाएंगे, तो हम इस वाली पिन में लगा देते हैं, ओके, ठीक है दोस्तों, इस वाली पिन में, ओके। अब इसके साथ हम एक तार और देंगे, क्योंकि हमें अभी अर्थ जो है, अभी हमने अर्थ इंडिकेटर में दिया है, दो सॉकेट के अंदर दिया है, अभी हमें होल्डर के अंदर भी, जो बल्ब का होल्डर है उसके अंदर भी अर्थ देना है। तो एक तार यहीं पे हम और ज्वाइंट कर लेते हैं और इसको टाइट कर लेते हैं पेच को।
पेच को जो है हम टाइट कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो पेचकस की मदद से इसको टाइट कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये अर्थ जो है हमारा होल्डर के अंदर और लगेगा। ओके, तो बिल्कुल सिंपल सा कनेक्शन है और इसका आप बाद में स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, जब इसके पूरे कनेक्शन हो जाए तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अगर आप नए हैं, कनेक्शन करने नहीं आते हैं तो स्क्रीनशॉट लेकर कर सकते हैं। तो होल्डर की किसी एक पिन में अर्थ दे देना, कोई भी एक पिन में। ओके, तो यहाँ पे अर्थ एंड फेस कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन सॉकेट के फेस अभी और होल्डर का एक फेस रह रहा है। ओके, और ठीक है, तो इनको भी हम कंप्लीट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे तीन बटन हैं, तीनों बटनों की एक एक पिन जो है खाली बची है। तो हम जो ऊपर का बटन जो लगा हुआ है होल्डर के बगल में, उसको हम बल्ब के लिए यूज़ करेंगे, होल्डर के लिए यूज़ करेंगे, तो उसी के साथ हम इसका कनेक्शन देंगे। तो होल्डर की बची हुई पिन में एक तार जोड़कर स्विच की बची हुई पिन के साथ जोड़ेंगे, जो कि होल्डर के बगल में लगा हुआ है। ओके, और वो स्विच जो है होल्डर का हो जाएगा, उससे बल्ब जलेगा। ओके, तो हम एक तार इसमें जोड़ देते हैं। ठीक है, तो इस बची हुई पिन में इसमें जोड़ देते हैं, स्विच की बची हुई पिन में। ओके, अब इसको हम टाइट कस देंगे। अब नीचे चलते हैं। अब होल्डर का कंप्लीट कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पे सॉकेट की दो पिन बची है, लेफ्ट सॉकेट की एक पिन, राइट सॉकेट की एक पिन एंड दो बटन है लेफ्ट एंड राइट की, उनकी भी एक एक पिन बची है, तो उनको भी हम कंप्लीट कर देते हैं। जो लेफ्ट सॉकेट है उसके बगल में लगा हुआ बटन जो है उसको उस सॉकेट के लिए यूज़ करेंगे एंड जो राइट वाला है उसके बगल में जो लगा हुआ है उसके लिए यूज़ करेंगे। ओके, जो पास पास लगे हुए बटन तो उस उन्हीं सॉकेट के लिए हम यूज़ करेंगे उसको। तो देखिए इधर लेफ्ट साइड का जो देख रहे हैं बटन, उसकी एक पिन जो है खाली है, तो उसमें हम एक तार डाल देते हैं और उसमें एक तार जोड़ देते हैं, कस देते हैं। ओके, और जो लेफ्ट सॉकेट है उसकी बची हुई पिन में इसको हम कनेक्ट करेंगे।
दोस्तों हमारे सेकंड चैनल पे RAO JI ELECTRICALS पे जाने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप उस पर विजिट करके मोटर रिवाइंडिंग से सभी तरह की वीडियो जो इलेक्ट्रिकल की वीडियो है वो देख सकते हैं। तो इस तार को हम बचे हुए सॉकेट की जो पिन है, राइट साइड की पिन, इसमें हम इसको ज्वाइंट कर देंगे। तो इस सॉकेट का जो है लेफ्ट सॉकेट का जो पूरा कनेक्शन है वो हो जाएगा। उसके बाद right socket and right button बचता है। ओके, तो इनकी भी एक एक पिन है जो कि खाली है, तो इनमें हम तार जोड़ देंगे। जी हाँ दोस्तों, सेम ही इसी तरह से। तो जो बटन है राइट साइड का, इसमें एक तार जोड़ देते हैं बची हुई पिन में, एंड इस तार को फिर राइट सॉकेट की बची पिन में जोड़ेंगे। तो हमारे चैनल का, यूट्यूब चैनल का एप्लीकेशन ऐप डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हमारे चैनल के इंस्टाग्राम पेज पे जाना चाहते हैं, Facebook PAGE पे जाना चाहते हैं, या आ, वेबसाइट पे जाना चाहते हैं, वेब पेज पे जाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप विजिट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कई भाई जो है कि अपने ईमेल आईडी बदल देते हैं यूट्यूब में और फिर वो चैनल को खोजने में आता नहीं है। तो इससे भला यही है कि आप यूट्यूब का जो एप्लीकेशन हमारा वो डाउनलोड कर ले, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो उसको अपने हमें हमेशा फ़ोन में रखिए, तो हमारे जितने भी वीडियो आपको मिलते रहेंगे उस ऐप से, आपको बार-बार चैनल सर्च करने का ज़रूरत नहीं रहेगा। तो इस तरह से हमारे कंप्लीट कनेक्शन हो चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए जो इंडिकेटर है इसकी दो पिनें हैं, एक अर्थ वाली पिन, एक फेस वाली पिन। तो इसमें हम दो तार लगाएंगे। ये दो तार कौन से होंगे, ये दो तार हम बाहर निकालेंगे और इसमें हम अपने दो तार बिजली के 220 वोल्ट के देंगे। जी हाँ दोस्तों, तो ये कंप्लीट कनेक्शंस हैं। अभी हमने इस तार को कट किया नहीं है। लीला तार जो है, नीला तार आप देख रहे होंगे, सोच रहे होंगे ये क्या कर दिया कि इनको आपस में भिड़ा दिया, तो इसको हम कट करेंगे बाद में। ओके, तो ये हमारे कनेक्शन हो गए और ये नीले जो है वन टू, ये दो तार हो गए। इसमें हमें वोल्टेज देने हैं 220 और हमारा बोर्ड कंप्लीट काम करेगा। एक बटन से होल्डर जो है होल्डर काम करेगा, बल्ब जलेगा, और दो, दो जो बटन है वो सॉकेट्स के लिए हैं और इंडिकेटर डायरेक्ट चलता रहेगा। जी हाँ दोस्तों, तब इसके पेच हम कस लेते हैं। तो ये जो बोर्ड है इसको बनाने का ज़्यादा खर्चा नहीं आता है, अगर आप घर पे बना लेते हैं और आप अच्छी क्वालिटी के जो है इसमें स्विच एंड सॉकेट्स होल्डर वगैरह लगा सकते हैं। तो आ, आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आगे भी अगर अच्छा रिस्पॉन्स रहा इस वीडियो पे तो आगे भी आपके लिए काफ़ी सारी वीडियो हम लेके आएंगे। और आ, ये वीडियो आपको पसंद आई हो प्लीज़ इसको शेयर करिए और इसको लाइक करिए। दोस्तों फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन करें। फिर मिलेंगे दोस्तों, जय हिंद जय भारत।